पंचकुला की सेक्टर छे में स्थित नागरिक हॉस्पिटल की चौथी मंजिल से गिर के मरीज की मौध हो गई है बताया जा रहा है कि तीसरी मंजिल से खाना ले जा रहा था ये मरीज चौथी मंजिल पर नशा मुक्ती वाड में भरती था योवक मृत्यक की पहचान देवेंदर पाल सिंग के नाम से हुई है जिसकी उमर लगभग 30 से 35 साल की बताई जा रही है देवेंदर पाल सिंग पंचकुला के गाउन नाडा में अपनी परिवार के साथ रहते थे जानकारी के मताबक दिवेंदर पाल सिंग अपने वाड से बाहर निकल कर चोथी मंदिल से नीचे उतर कर तीसरी मंदिल से खाना लेने जा रहे थे तब ही सीडियो पर लगी ग्रेल पर उनका हाथ फिसन से उनका संतूलन बिगड़ गया जिसकी वज़े से वो बेस्मेंट पे जाके गिरे वहाँ मुझूद लोगों में ये हाथसा देखर चीक पुखार शुरू हो गई आरन फारम में घायल युवर को एमर्जनसी वाद में ले जाया गया जहां उसकी घंबीर हालों को देख थे हो डॉक्टर ने उसे चंडिगर पीजिया रैफर कर दिया जहां इलाज के दोरान दिवेंदर पल सिंग की मौध हो गई करेंगे कि यह चीजें सही है या नहीं है उसके बाद ही हम इनके खिलाफ फाइर लोग करेंगा चाहिए परशाशन हो चाहिए चाहिए स्टाफ हो अभी हमारी नजरों में जो है वह मामला पुरुन रूप से लापरवाई का बन रहा है जिसमें परशाशन की और चिकित्सिक स्टाफ की लापरवाई नजर आती है जिसमें रेलिंग का साइज बहुत ही नॉर्मल सा है जिसमें कोई भी आध्शा और भी बढ़ा होने का भुश्य में समावना है अब मर्तक परिवार का एक मात्र कमाने वाला था पिता जी पूर्ण रूप से एस्वस्त हैं और बेड़ है चल फिर भी नहीं सकते मा भी कुछ नहीं कर रही एक पत्नी है वह भी कुछ काम नहीं करती दो बेटियां है सिर्फ और यहीं परिवार का बरन पालन पोस्टन और वगरा से गाड़ी बगरा चला के ओला वगरा से करता तो सर इसका नाम है दिवेंदर उत्तर स्री सशी पा प्रफिशल पालन परिवेंदर नश्मक्ति के अंदर में एडमेट थे खाना लेने के लिए आये थे जैसे उपर से निच्छी आन लगे तीसरे मंदल में तो अचानक इसका पैर फिजल गया तो पैर फिजल के कारण यह निच्छे कर गया तो जैसे निच्छे गिरा पर जैप ही आप यह वे